नमस्कार दोस्तों, एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर से आपका स्वागत है। वीडियो जो है आज का डिस्चार्ज के ऊपर है और डिस्चार्ज को लेकर आप लोग काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं बकरी पालन में, और बकरियां डिस्चार्ज कब कब करती हैं यदि आप लोग नहीं जानते हैं तो डिस्चार्ज को लेकर जो भी आपके मन में अभी तक कन्फ्यूजन थी वो सारी कन्फ्यूजन दूर होने वाली है। चूँकि इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि डिस्चार्ज को देखकर कैसे पहचानेंगे कि बकरी गाभन हो गई है कि नहीं, उसमें ढेर सारी क्वेरी आई, ढेर सारे मेरे पास व्हाट्सएप में मैसेज आए। क्योंकि जैसा आप लोग जानते हैं इस समय मैं मोबाइल नंबर जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं या वीडियो में लगा देता हूं, तो लोगों को काफ़ी आसानी हो रही है अपनी बात मुझ तक पहुंचाने के लिए, और वो चीज़ें मैं देख के उनका रिप्लाई भी देता हूं। तो ये जो मैंने वीडियो डाला था उसमें डिस्चार्ज को लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन थी, और डिस्चार्ज का टॉपिक मेरे मन में इसलिए आया है चूँकि दो दिन पहले मैंने बकरियों को क्रॉस कराया है। आपने देखा होगा तीन तारीख को मैंने बकरियों को क्रॉस कराया था, तीन चार बकरियां क्रॉस हुई थी। क्रॉस कराने के दूसरे तीसरे दिन बाद डिस्चार्ज आता है। तो आपका कन्फ्यूजन यहाँ पे क्या रहता है, लोगों का कन्फ्यूजन, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्या रहता है कि बकरी हमारी क्रॉस कराने के दूसरे या तीसरे दिन डिस्चार्ज कर रही है, क्या सर हमारी बकरी गाभन रह गई है? सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन यही रहता है। और कई भाई तो ये रहता है कि वो जब डिस्चार्ज करती हैं तो गाढ़ा डिस्चार्ज करती हैं तो कहते हैं कि भाई आज हमारी बकरी फिर से डिस्चार्ज कर रही है, क्या हमारी बकरी दोबारा हीट पे आ गई है, क्या हम बकरी को पुनः क्रॉस करा दें? ये चीज़ें रहती हैं। तो वीडियो जो है मैं बिल्कुल आज के वीडियो में क्लियर आपको जानकारी दे देता हूं कि जिस दिन बकरी हीट पे आती है उस दिन जो डिस्चार्ज करती है वो पतला डिस्चार्ज करती है, और उस दिन आपको 12 घंटे बाद बकरी को क्रॉस कराना है। आठ दस बारह घंटे बाद ही बकरी को क्रॉस कराना है, और बकरी लगभग 36 से 48 घंटे तक हीट में रहती है, तो हो सके तो लास्ट दिन आपको बकरी को क्रॉस कराना है। आपने एक बार बा-, बारह घंटे बाद करा दिया, एक बार फिर दोबारा बारह घंटे बाद रिपीट कर देना है। आपको बकरी को कम से कम दो बार क्रॉस कराना है, बकरी आपकी रह ही जाएगी। अब उस डिस्चार्ज को लेकर जो कन्फ्यूजन चल रही है कि डिस्चार्ज कर रही है, क्या हमारी बकरी गाभन रह गई है कि नहीं रह गई है, तो देखिए वो जो डिस्चार्ज बकरियां करती हैं तो बकरी जब हीट पे आती है तो डिस्चार्ज करती है कैसा, पतला, और जब क्रॉस आप कराते हैं तो बकरा जो है एक दो बार क्रॉस करता है। क्रॉस करने के बाद जो सीमन होता है उसकी सीमन काफ़ी मात्रा में होता है, आप ये देखेंगे। और आ, जो सीमन है बहुत थोड़ी सी मात्रा, मतलब एक दो तीन स्पर्म की ही ज़रूरत होती है बच्चे होने के लिए। <clears throat> क्योंकि बकरियां दो या तीन बच्चे देती हैं तो दो तीन स्पर्म की ही ज़रूरत होती है। बाकी जो आ, सीमन होता है वो वेस्ट होता है, वो बाहर निकाल दिया जाता है। साथ में बकरियों का जो हार्मोन्स होते हैं जिसके थ्रू वो डिस्चार्ज करती हैं, वो होता है, उसको भी बाहर निकाला जाता है। तो दूसरे या जब बकरी हीट में, जब हीट में कितने दिन रहती है, 48 घंटे तक, यानी 2 या 3 दिन बाद जब हीट से वो बाहर आती है तो जो एक्स्ट्रा सीमन होता है वो सारा बाहर कर देती है। कई बार देखेंगे क्रॉस कराने के बाद तुरंत पेशाब भी करती हैं तो काफ़ी सीमन उसमें भी निकल जाता है। तो ऐसा नहीं है कि बकरी ने पेशाब कर दिया तो आपकी बकरी गाभन नहीं रहेगी, बकरी जो है आपकी गाभन रह जाएगी पेशाब करने के बाद भी। और उस तरह का जो डिस्चार्ज आता है उस डिस्चार्ज आने के बावजूद भी आपकी बकरी जो है गाभन रह जाएगी। एक चीज़ और इस वीडियो में बता देता हूँ कि जो भाई हीट में आने के सिम्टम्स नहीं जानते और एक चीज़ ज़्यादातर भाई लोग नहीं जानते हैं कि बकरी जब बकरा माउंट करता है तो माउंट करने के बाद क्या bakri cross हो गई है, ज़्यादातर भाई लोग नहीं जानते हैं, चूंकि दिखाई नहीं देता है। और जो इस काम में नए होते हैं वो नहीं समझ पाते हैं, वो बस ये समझते हैं कि बकरे ने माउंट किया और बकरी जो है क्रॉस हो गई, ये चीज़ उनके मन में रहता है कि हो गई। ये नहीं है कैसे हो गई, क्या तरीका है, क्या बकरी बिहेवियर शो करती है, वो सारी चीज़ें जाननी है तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। मैंने 2 दिन पहले ही वीडियो बनाया हुआ है, कैसे क्रॉस कराया है, हीट में 3-3 4-4 बकरियों को दिखाया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हो। आपकी एक कन्फ्यूजन वो दूर हो गई। दूसरी कन्फ्यूजन ये डिस्चार्ज को लेकर जो दूसरे तीसरे दिन डिस्चार्ज करती हैं वो दूर हो गई कि एक्स्ट्रा सीमन ही बाहर आता है, साथ में जो डिस्चार्ज बकरियों का होता है वो बाहर आता है। अगली चीज़, बकरियां आप देखेंगे 18-20 दिन बाद फिर से डिस्चार्ज करती हैं और जब तक प्रेग्नेंट रहती हैं बीच बीच में डिस्चार्ज आता रहता है। तो ऐसा नहीं है कि यदि बीच में गाढ़ा डिस्चार्ज आ रहा है तो आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, डिस्चार्ज से बदबू नहीं आनी चाहिए, दही जैसा डिस्चार्ज नहीं होना चाहिए, गाढ़ा थक्के के रूप में नहीं होना चाहिए। यदि क्रीम कलर लिए हुए डिस्चार्ज आ रहा है तो कोई भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी बकरी जो है प्रेग्नेंट हो गई है और प्रेग्नेंट रह जाएगी। और डिस्चार्ज को लेकर कैसे पहचानेंगे बकरियों का, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप लोग वीडियो देख सकते हो। तो जो भी भाई लोग इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज थे कि दूसरे तीसरे दिन बकरी डिस्चार्ज करती है, सारी जानकारी जो देखो मैंने आज के वीडियो में आप लोगों को दे दी है। अब उस डिस्चार्ज को देखकर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। एक चीज़ का और ध्यान रखना, बकरी जब डिस्चार्ज करती है, गाढ़ा डिस्चार्ज करती है, तो कई जगह पे यदि मक्खियाँ वो ज़्यादा हैं, मक्खियाँ लगती हैं, मक्खियाँ ज़्यादा लगती हैं आपके बाड़े में, तो आपको थोड़ा सा साफ सफाई का ध्यान दे देना है। स्प्रे एक दो बार मार सकते हैं, जो स्प्रे आते हैं, टोपी के और वगैरह मार सकते हैं ताकि मक्खियां ना बैठें। कहीं ऐसा ना हो कि घाव जिससे कीड़े वाली मक्खी वहाँ पे बैठ जाए और घाव हो जाए, क्योंकि गंदगी रहती है और गंदगी पे ही वो मक्खी बैठती है। तो थोड़ी थोड़ी सी सावधानी आप रख सकते हो। और अगला जो वीडियो है वो फिर टॉपिक सोच के मैं आप लोगों को बता दूंगा, बना दूंगा। क्योंकि आ, कई भाइयों का ये रहता है कि जब बकरी क्रॉस हो जाती है, cross karane k baad हम बकरियों को क्या खिलाएंगे ताकि हमारी बकरी जो है ज़्यादातर प्रेग्नेंट रह जाए। तो अगले टॉपिक में इसी में वीडियो बना दिया जाएगा। दोस्तों वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day, thank you.